इन दिनों बॉलिवूड फिल्म्स और OTT फ्लैटफॉर्म्स पर रिलीस होने वाले वैब सीरीज से भी ज़्यादा टेलिविचन सीरियल्स लोग पसंद करते हैं और आए दिन कोई न कोई सीरियल हमेशा ट्रेंडिंग में पना ही होता है आज हम बात कर रहे हैं इश्रार प्लस के सीरियल इमली के कैरेक्टर राजश्री रानी के बारे में राजश्री टेलिविचन सीरियल सुहानी सी एक लड़की में सुहानी के किरदार निभाने के लिए चानी चाती है इस सेरियल से राजशरी रामी काफी फेमस हुई थी और करंटली ये इंडी सो में दिखाई दे रही है जैसे फैंस काफी पसंद भी कर रही है तो चलिए आज हम आपको राजशरी के पायोग्राफी पर्सनल लाइफ फैमली एज की बारे में बताने वाले हैं और साथ ही साथ इनके लाइफ से जुरी कुछ इंट्रेस्टिंग फैक्ट्स अगर आप ये सब जानने में इंट्रेस्टेड हैं तो ये वीडियो आपके लिए हैं आपसी रिक्वेस्ट है आप इस वीडियो को एंड तक चरूर देखें टेलिविजन की खुबसुरत एक्ट्रेस राच्ष्री का जन्म 8 डिसंबर 1987 को फदेपूर उत्तर परदेश में हुआ था और साल 2023 की इसापस ये है 36 years के बात करें इनके early life और education की तो बता दे इन्होंने अपने schooling education government girls intern college पदेपूर से complete की है इसके बाद इन्होंने अपने college की पदाई Christ Church College कानपूर से complete की है वहीं आपको बता दे राच्ष्री अपने parents की इकलोती बेटी है और इनके कोई siblings नहीं है इनके फादर का नाम विश्नो सुकला है तो वहीं उनकी मा का नाम शियावती सुकला राच्ष्री बताती है कि इनके life का सबसे struggle time तब था जब साल 2014 में इनकी मा ने इस दुनिया को छोड़ दिया अपने मा को खोने के बाद राच्ष्री कहती है कि अपने मा को खोना इस दुनिया का सबसे बड़ा दुख होता है उस साल को वो अपने life का डार्क फेस बताती है तो चलिए अब बात कर लेते हैं इनके career के बारे में राच्ष्री को बच्पन से ही acting और modeling का काभी शोग रहा ह यही वज़ा था कि राच्ष्री बच्पन से ही अपना career acting में ही बनाना चाहती थी जिसके बाद अपने study complete करने के बाद राच्ष्री अपने सपन को पूड़ा करने मुंबई पहुंची मुंबई आने के बाद राच्ष्री लगभग दो साल तक काफी struggle hard work का सामना किया साथ ही साथ इने हर जबा सिर्फ rejection का ही सामना करना पड़ा इतने rejection के बाद भी राच्ष्री ने कभी हार नहीं मानी और लागतार मेनत करती गई और वो कहते हैं ना मेनत करने वालों की तो कभी हार होती नहीं काफी लंबाई struggle करने के बाद इनको साल 2012 में टेलिविजन सीरियल मदुवाला में एक छोटा सा रोल प्ले करने का मौगा मिला इसके बाद राच्ष्री काफी सारे टेलिविजन सीरियल में नजर आई जैसे एक किरन रोश्ने की सावथान इंडिया, Haunted Nights और CID लेकिन राच्ष्री को पॉप्लेरिटी मिली साल 2014 में आई सीरियल सुहानी सी एक लटकी से इस सीरियल में इन्होंने सुहानी के किर्दार को प्ले किया था इस सीडियल के बाद इमान और आठ्षरी को पैर बर कर पॉपलारिटी मिली थी और इस सीडियल में नोंने साल 2014 से लेकर साल 2017 तक काम किया इसके बाद ये 51 और ये जादू है जिनका सीडियल में भी नजर आई इसके बाद ये साल 2020 से लिकर अभी तक स्टार प्लस के पॉप्लर सीरियल इमली में नजर आ रही है और इस सीरियल में इनके कैरेक्टर को और साथ इसाथ इनके एक्टिंग ओफेंस का भी पसंद कर रही है हम बात कर लेते हैं इनके प्रस्टनल लाइफ एंड आफ यर्स के बारे में तो बता आदेराच्री मेरिट है इनकी दो शादिया हुई है इन्होंने अपने पहले शादी की थी साल 2010 में कास्टिंग डाइरेक्टर विनित फांडे से जो पात साल तक चली और आपसी मतवेत की बचल से दोनों अलग हो गए फिर से इन्होंने दूस्टन शादी की है एक्टर गॉरप मुकेस के साथ जो इनके साथ शोवाने सी एक लटकी सीरियल में शरत मिश्रा के सहे ट्रोल में नजर आये थे और इस सीरियल में ही काम करने के साथ साथ इन दोनों के बीच फ्यार हो गया जिसके बाद लागातार इन दोनोंने 6 साल तक एक दूसरे को डेट किया फिर इन्होंने 29.2020 को मध्यपर्देश के वालियर में शादी कर लिये और करेंटली इमली शों में दोनों हस्वेन और वाइफ के कैरेक्टर को प्ले कर रही है तो चलिए अब बात कर लेते हैं इनके लाइब से जुरी कुछ इंट्रेस्टिंग फैक्ट्स की राच्री का जन और पालन पोसन एक मिडल क्लास फेमिली में हुआ था राच्री को घूमना पिड़ना और अपने फैमिली के साथ समय बिताना काफी पसंद है साथ ये साथ इने जानवरों से भी काफी प्यार है सुहानी बताती है कि उनके सभी टेलिविजिन सीरियल्स में उनकी पसंदिदा सीरियल्स हैं सुहानी सी एक लड़की जिसमें उन्होंने सुहाने के कैरेक्टर को प्ले किया था और ये उनका परस्नली काफी अच्छा सो था राजश्री शोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर भी काफी एक्टिव रहती है जहाँ पर वो आए दिल अपने लपीज डवीज फोटोस और विडियो शेयर करती रहती है इस्टाक्राम पर इनके एक लाग चौलिस हजार फॉलोवर्स है तो गाईज ये थी राजश्री रानी के लाइफ स्टाल से चुरी वीडियो अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें शेयर करें और इसी तरह की डियर सारी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब शरूर करें